द्रिस्यम 2 का बॉक्स ओफिस पर दबदबा कायम है अजय देवगन, अक्षय खन्ना और तब्बू स्टारर फिल्म पांच में दिन भी अपना शांदार कलेक्शन जारी रखा है बॉक्स ओफिस पर ओपनिंग डे से ही जम कर कमाई कर रही है इस्पिंस क्राइम थ्रिलर 18 नवंबर को सिनेमा घरों में रिलीज हुई थी द्रिस्यम 2 की रिलीज के 5 दिन हो चुके हैं और फिल्म अब तक अपने बजट से जादा कमा चुकी है फिल्म में अजय दिवगन के अलावा तब्बू हैं स्रिया शरन हैं अच्छय खन्ना हैं जो अहम रोल प्ले कर रहे हैं द्रिस्यम 2 रिलीज के पहले दिन से ही ओडियन्स को सिनेमा घरों तक खीचने में काम्याब रही है कमाई के बाद करें तो पहले दिन द्रिस्यम 2 की कमाई 15 करोड के करीब थी वहीं दूसरे दिन फिल्म का कलेक्शन सांदार रहा और 21 करोड के करीब कमाई की और तीसरे दिन करीब 27 करोड के आसपास की कमाई हुए वहीं चौते दिन फिल्म अच्छा कलेक्शन कर रही थी और माना जा रहा है कि 11.87 करोड रुपे का कलेक्शन फिल्म ने किया है वहीं फिल्म के पांचवे दिन की भी कमाई अच्छी मानी जा रही है सुत्रों की माने तो करीब करीब 11 करोड रुपे इसने कमाए है अभी तक माना जाये तो पुल कमाई 86 करोड रुपे है जो द्रिस्यम ने कमा ली है जल्द ही उमीद की जा रही है कि द्रिस्यम 200 करोडी कलब में शामिल हो जाएगी अभी तक सौकरोडी क्लब में शामिल होने का दबदबा फिल्म इंडस्टी में सबसे ज़्यादा सलमान खान के लिए माना जाता था फिल्में रिलीज होने के बाद तावर तोड चलती भी और जल्दी सौकरोडी क्लब में शामिल हो जाती भी सौ करोडी कलब की शुरुवात भी माने तो सलमान खान की फिल्मों से ही हुआ था जिसके लगतार कई फिल्में आई सलमान खान की और वो सौ करोडी कलब में शामिल होती नहीं लेकिन फिलहाल द्रिस्यम 2 की बात करेंगे द्रिस्यम 2 2015 में आई द्रिस्यम की नेक्स्ट इंस्टॉल्मेंट फिल्म है द्रिस्यम 2 पचास करोड रुपे की बजट से बनकर तैयार हुई है वहीं फिल्म के पाँच दिनों की कमाई का आंकडा बजट से काफी आगे निकल गया है फिल्म के सौ करोड कलब में शामिल होने की पूरी उम्मीद है मदर थ्रिलर में अजय देवगन एक बार फिर विजय सामवलकर बनकर छा गए है फिल्म में तब्बू स्रियासरन अक्षय खन्ना ने भी दमदार एक्टिंग की है हिंदे में रिलीज हुई दृश्यम और दृश्यम 2 मल्यालम भाषा में इसी नाम से बनी दोनों फिल्मों का रीमेक है